मेरे पास Galaxy S9 है और इसका पैटन लॉक में भूल गया हूँ यह बार बार मैंने डाला है इसलिए ट्राइए ट्राइए पैटन मुझे पैटन याद नहीं है अब मैं क्या कर साता हूँ मैं इसको हार्ड रिसेट करना हूँ करने के लिए मुझे क्या दबाना पड़ेगा पावर पिक्स भी यह पिक्स भी बटन होता है जो वॉल्यूम डाउन के नीचे रहता है और और वॉल्यूम डाउन बटन अब मैं इसको प्रैस करकर रखता हूँ जैसे ही यह हुआ तो मैंने यह उपर वाला बट्न पिक्स भी को दबा के रखना है पावर भी दबा के रखना है और वॉल्यूम आप दबा लेना है जैसी वॉल्यूम आप दबाएंगे आप तो अब यह फैक्टरी रिस्ट मोड के लिए हमें पूछेगा और इसने नहीं पूछा हमने कुछ मिस्टेक किया है फिर से पर पावर बटन दबाऊंगा मैं वॉल्यूम डाउन बटन और पिक्स भी बटन और इस पाद देखते हैं इस पाद मैंने जैसी ब्लाक स्क्रीन होती हैं को पावर अप बटन दबाना है यह देखें जैसे आपने दबाया कंबिनिशन अगर ठीक रहेगा तो आपका भी ऑप्शन आ जाएगा रिकवरी एंड्रोइड रिकवरी के लिए वॉल्यूम डाउन बटन से आपको जाना है वाइप डेटा फैक्टरी रिसेट तक पे आना है देखें यह वाइप डेटा फ यह अब एक ऑप्शन फिर से पूछ रहा है कि यह पूरे डेटा को हटा देगा तो यह सो नू वॉल्यूम डाउन बटन से हम आते हैं यह पे और यह पावर से सेलेक्ट कर लेते हैं जैसे आप सेलेक्ट करेंगे यह ब्लाक स्क्रीन हो जाएगा फिर से आप दबाएंगे अब यह फेक्टर्री रिसेट होने लगा है कि यह सामसंग के लोगों पर थोड़ा टाइम लेगा अगर आपके पास समसंग गैलक्सी 10S प्लस है तो मेरा एक और वीडियो है जिस पर मैंने बनाया था उसको हार्ड रिसेट करने के लिए वो भी आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर यह थोड़ा टाइम लेता है एक से ट्रीड मिनट यह ले लेगा प्रोसेस करने में अगर यह इतना टाइम लेगा इसका मतलब यह ठीक से रिसेट हुआ है अदर्वाइस यह कुछ हैर देता आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे ही वीडियो मैं डालता रहता हूँ अभी टाइम लेता है थोड़ा सा तो वेट करना पड़ेगा अपने को यह अगले स्टैप पहां गया है लोगों के बाद स्टार्टिंश अंड्डरईड के अबाद याइं इंस्टरों लिग अप्लिकेशन प्लेइस के मतलब है हार्ड लीशलिक नीज़ ज़्दान Literally रहा है, let's go, wow, it means, यह हो गया है, अब यह, I have to, I have read, agree all, above statements, next, skip for now, data मुझे अभी नहीं चाहिए, पुराना, next, करता हूँ है, an unauthorized attempt, unauthorized attempt has been made to reset your device, वाइफाई से connect करके हमें अपनी identity proof करने होगी, नहीं तो यह समझेगा कि चोरी का phone है, तो उसके लिए आपको जो user ideal password से login किया था, Gmail या उससे, यह उससे verify कर लेगा, यह Samsung का जो account होगा, उससे भी verify कर सकता है, उसको भी मैं skip करके process करता हूँ, दोबारा, यह support नहीं करता हाला कि, यह skip ले नहीं है, इसको connection चाहिए और identity proof करें नहीं पड़ेगी, वीडियो पसंद आया तो subscribe करें चैनल को, thank you for watching,